हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 19 अप्रैल 2019 और यह हमारी 130वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उनके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, आप इसका आंसर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस देश में विश्व के सबसे बड़े एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है यूएई। हाल ही में यूएई में विश्व के सबसे बड़े एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। यह आयोजन 30 अप्रैल से 1 मई तक किया जाएगा। इस सम्मेलन का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ और विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा मिलकर किया जा रहा है। दोस्तों, अब बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह यूएई को दर्शाती है। यूएई की फुल फॉर्म है यूनाइटेड अरब अमीरात और यूएई की राजधानी है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और यूएई की राष्ट्रपति है खलीफा बिन जयद अल नहयान। तो दोस्तों, इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एनजीटी ने जैव विविधता प्रबंधन समितियों के गठन के संबंध में किस मंत्रालय से रिपोर्ट मांगी है? जिसका सही ऑप्शन है पर्यावरण वन मंत्रालय। हाल ही में एनजीटी ने पर्यावरण वन मंत्रालय से जैव विविधता प्रबंधन समितियों के गठन के संबंध में एक रिपोर्ट मांगी है। यह रिपोर्ट 3 महीने के भीतर सबमिट करनी होगी। दोस्तों, एनजीटी के अनुसार 2,52,700 ग्राम पंचायतों में जैव विविधता प्रबंधन समितियों की स्थापना करना था, परंतु अब तक इनकी स्थापना नहीं हुई थी, जिसके कारण एनजीटी ने यह रिपोर्ट मांगी है। दोस्तों, अब बात आई है ये एनजीटी की, तो आपको इसके बारे में बता दें। एनजीटी का full form national green tribunal होता है। एनजीटी की स्थापना 2010 में की गई थी। चेयरपर्सन है आदर्श कुमार गोयल। तो दोस्तों, इतना आपको एनजीटी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा ऐप गूगल और एप्पल ऐप स्टोर से हटाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है टिकटॉक। हाल ही में टिकटॉक ऐप को एप्पल और गूगल प्ले स्टोर से हटाया गया है। हाल ही में मद्रास हाईकोर्ट ने इस ऐप को हटाने के निर्देश दिए थे। इसके बाद भारत सरकार को इसको हटाने की कार्रवाई करनी पड़ी। दोस्तों, टिकटॉक एक चीनी ऐप है और इसे 2016 में लॉन्च किया गया था। इसके 500 मिलियन से भी अधिक यूजर्स हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें दोस्तों, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया जैसे देशों ने इसे पहले ही देशों से हटा दिया है। तो इतना आपको टिकटॉक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप में किसे गुडविल एम्बेसडर चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है मिताली राज। हाल ही में मिताली राज को स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप पे गुडविल एम्बेसडर चुना गया है। ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं और सौरव गांगुली के साथ मिलकर वर्ल्ड कप में भारत का समर्थन करेंगी। दोस्तों, अब बात आई है स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इस वर्ल्ड कप का आयोजन 30 अप्रैल से 8 मई के बीच इंग्लैंड में किया जाएगा। भारत की ओर से दो टीमें हिस्सा लेंगी। इस वर्ल्ड कप में झुग्गी बस्तियों में रहने वाले बच्चे हिस्सा लेंगे और दोस्तों साथ ही इसमें गर्ल्स और बॉयज़ दोनों साथ खेलेंगे। तो दोस्तों इतना आपको इस वर्ल्ड कप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व होमोफीलिया दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 17 अप्रैल। हाल ही में 17 अप्रैल को विश्व होमोफीलिया दिवस मनाया गया है। यह दिवस फ्रैंक सनावेल के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। सनावेल ने ही उन्नीस में विश्व हीमोफीलिया संघ की स्थापना की थी। दोस्तों, हीमोफीलिया एक रोग है, इसमें व्यक्ति के शरीर में खून का जो थक्का का बनने की क्षमता में कमी हो जाती है, जिसके कारण यह थक्का नहीं जमा पाता है। दोस्तों, अब बात आई है इंपॉर्टेंट डेज की, तो आपको अप्रैल में अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हुए हैं उनके बारे में बता दें। अप्रैल में 2 अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया गया, यानी विश्व आत्मकेंद्रित दिवस। 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया भारत में, और 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को होम्योपैथी दिवस मनाया गया और फिर 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती मनाई गई। दोस्तों, अंबेडकर Madhya Pradesh के इंदौर जिले के महू में इनका जन्म हुआ था। इसके बाद 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया गया। तो इतना आपको इन इंपॉर्टेंट डेज के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में पेंशनधारियों की पेंशन में वृद्धि की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. हाल ही में Madhya Pradesh में पेंशनधारियों की पेंशन में वृद्धि की गई है। मुख्यमंत्री ने सामाजिक सुरक्षा पेंशन के तहत वृद्धजनों और अन्य पेंशनधारियों की राशि में वृद्धि करने का निर्णय दिया है। दोस्तों, इसके अनुसार चालीस लाख सैंतीस हजार लोगों को इस माह से लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। पेंशन में तीन सौ रुपये की वृद्धि की गई है। पहले यह तीन सौ रुपये थी और अब बढ़कर छह सौ रुपये की गई है। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में Madhya Pradesh के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। Madhya Pradesh की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh की मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh के किस शहर का चयन इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2019 के लिए हुआ है?
तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर का चयन Madhya Pradesh की सागर का चयन इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2019 के लिए हुआ है। स्मार्ट सिटी के थर्ड राउंड में शामिल देश के 30 में से 8 शहरों का चयन इस अवार्ड के लिए किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है सागर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर जिले के बारे में बता दें। सागर शहर की स्थापना ऊधम सिंह द्वारा 1660 में की गई थी। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, यह सागर में ही स्थित है। Madhya Pradesh का प्रथम फॉरेंसिक लैब भी सागर में ही बनाया गया था। दोस्तों, पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज जो Madhya Pradesh का दूसरा कॉलेज है, यह भी सागर जिले में ही बनाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार Madhya Pradesh में कितने प्रतिशत लोग शाकाहारी हैं? जिसका सही ऑप्शन है पचास दशमलव छः प्रतिशत। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार Madhya Pradesh में पचास दशमलव छः प्रतिशत लोग शाकाहारी हैं। Madhya Pradesh में मांसाहारी लोग भी उनचास दशमलव चार प्रतिशत हैं। Sample registration system baseline survey 2014 के अनुसार देश में कई राज्य में अंठानवे प्रतिशत लोग मांसाहारी हैं। दोस्तों, इसी रिपोर्ट के अनुसार Madhya Pradesh में एनीमिया से पीड़ित महिलाएं तिरपन प्रतिशत हैं और वहीं पुरुष छब्बीस प्रतिशत हैं। दोस्तों, Madhya Pradesh में कुपोषण से छोटे कद के बच्चे बयालीस प्रतिशत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhyapradesh लघु उद्योग संघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है अरुण जैन। हाल ही में अरुण जैन Madhyapradesh लघु उद्योग संघ के अध्यक्ष बने हैं। हाल ही में Madhyapradesh लघु उद्योग संघ का चुनाव हुआ था, इसमें सुनील भार्गव को उपाध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों, Madhya Pradesh में क्षेत्रीय उपाध्यक्ष, संयुक्त सचिव और सदस्यों के जोड़ा जाए तो कुल 47 यानी 47 नियुक्तियां हुई हैं Madhya Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस गांव का नाम अब शिवधाम रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दुर्जनपुर। हाल ही में Madhya Pradesh के दुर्जनपुर गांव का नाम बदलकर शिवधाम किया गया है। यह गांव कटनी जिले में स्थित है। बहुत से विभागों की आपत्ति के कारण इस गांव का नाम बदला गया है। दोस्तों, खास बात यह है कि गांव का नाम बदलने में तीन साल लग गए। वहीं अगर यूपी में देखा जाए तो 24 घंटे में नाम बदला जाता है किसी भी शहर का। हाल ही में किस छात्र ने राष्ट्रीय शालेय क्रीड़ा किक बॉक्सिंग में कांस्य मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है धम्मा रत्न कांबले। हाल ही में धम्मा रत्न कांबले ने राष्ट्रीय शालेय क्रीड़ा किक बॉक्सिंग में कांस्य मेडल जीता है। दोस्तों, कांबले ये अभी एक स्टूडेंट है और अमृतसर में आयोजित राष्ट्रीय अंडर 14 बालक वर्ग के सैंतालीस वर्ग में कांस्य मेडल जीता है। दोस्तों, ये सागर जिले के रहने वाले हैं और संभाग सागर से एकमात्र छात्र थे जो इस साले क्रीड़ा के लिए चुने गए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसको टाइम मैगजीन की 100 प्रतिभाशाली व्यक्तियों की लिस्ट में जगह मिली है? तो इसका सही ऑप्शन ये चारों हैं। हाल ही में मुकेश अंबानी, अरुंधति काटजू, मेनका गुरु गोस्वामी और इमरान खान, इन चारों को टाइम मैगजीन की 100 प्रतिभाशाली व्यक्तियों की लिस्ट में जगह मिली है। मुकेश अंबानी रिलायंस इंडस्ट्रीज के संस्थापक हैं। अरुंधति काटजू एलजीबीटी समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ने वाले वकील हैं और इमरान खान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं। तो इन चारों के अलावा Donald Trump, Pope Francis, Xi Jinping, Mark Zuckerberg, इनको भी 100 प्रतिभाशाली व्यक्तियों की लिस्ट में टाइम मैगजीन ने जगह दी है। तो दोस्तों इतना आपको इस टाइम मैगजीन की लिस्ट के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ हाजिर होंगे। दोस्तों अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।